हेलो जय हिंद स्टूडेंट, फाइनली आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आप लोगों को आईटीआई का यहां पर काउंसलिंग आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे करेंगे, फाइनली मैं पूरी प्रक्रिया आप लोगों को सिखाने वाला हूं। तो आप लोग एक भी पॉइंट मिस मत करिएगा, वरना आप लोगों को काउंसलिंग समझ में नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को काउंसलिंग बहुत ही ध्यान से करना है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Then आप लोग चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि आपको डेली अपडेट्स मिलती है। और यहाँ पर जो भी अपडेट्स आप लोगों को बताए जाते हैं वो आप लोगों को सौ परसेंट सही जानकारी आप लोगों को बताए जाते हैं। और यहाँ पर जो भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं उनको मालूम है कि यह एकमात्र ऐसा चैनल है जो आपके एग्जाम से लेकर के आपको सरकारी आईटीआई में अच्छा ट्रेड और एडमिशन दिलाने तक आप लोगों को यहाँ पर आपकी मदद करता है और आपके साथ रहता है। जो भी अपडेट, जो भी नोटिस आती है आपको सबसे पहले बताई जाती है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Then आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेट जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, आप लोगों को इस वेबसाइट पर आने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने मोबाइल फ़ोन में कोई एक ब्राउज़र आपको ओपन कर लेना है। जैसा कि मैं देखिए यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया हूँ। इसमें फाइनली आपको सर्च करना है B C E C E B. जैसे ही आप लोग सर्च करते हैं आप लोगों के सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। और जैसे ही यहाँ पर आएंगे तो देखिए फाइनली आप लोगों का यहाँ पर पेज आ चुका है। इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करते हैं आप लोग इस पेज पर आ जाएंगे, इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। फाइनली आप लोग वेबसाइट पर आ चुके हैं और यहाँ पर ही आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में आएंगे तो यहीं पर आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। किसका? 2024 आईटीआई counselling का लिंक, ठीक है। तो जैसे ही लिंक पर जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं तो फाइनली आप लोग इस पेज पर आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जैसे लिंक पर क्लिक करेंगे कि आप लोग का काउंसलिंग 2024 वाले लिंक पर, तो आप लोग फाइनली इस पेज पर आ जाएंगे, जो कि आप लोगों का कुछ पेज इस प्रकार का दिखता है। और यहाँ पर देखिए Bihar combined entrance competitive examination board आप लोगों का दिया गया है। और नीचे आएंगे तो नीचे देखिए आप लोगों का यहाँ पर ही दिया गया है click here registration and choice filling of ITI CAT counselling, ठीक है। यहाँ पर फाइनली आप लोग देख पा रहे हैं। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जो कि कुछ इस प्रकार का आप लोगों का रहेगा। और मैं आप लोगों को फ्रेंड्स यहाँ पर बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर जिनका यहाँ पर रैंक कार्ड जारी हुआ है, चाहे आप लोगों का एक रैंक हो, चाहे आप लोगों का पाँच हज़ार रैंक हो, ठीक है, तो फाइनली सभी छात्रों को यहाँ पर काउंसलिंग करवाना है, क्योंकि आप लोग काउंसलिंग करने का एक ही बार आप लोगों को यहाँ पर चांस दिया जाएगा, ठीक है। दोबारा आपको चांस नहीं दिया जाएगा काउंसलिंग करने का। तो आप सभी स्टूडेंट अपना काउंसलिंग ज़रूर कीजिएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं कि काउंसलिंग में आप लोगों का कोई भी फीस यहाँ पर नहीं लग रहा है, ठीक है। तो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से करेंगे तो कोई भी आपका फ़ीस नहीं लगेगा। अगर आप लोग साइबर कैफ़े से करवाते हैं तो आपसे पचास रुपये या सौ रुपये चार्ज कर सकते हैं अपने मेहनत का, ठीक है। तो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से करेंगे तो खुद ही आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही यहाँ पर आएंगे आप लोग तो आप लोगों के सामने यहाँ पर काउंसलिंग का दिया रहेगा कि bihar iti cat counselling 2024। इसके बाद आपको यूजर आईडी बनाना है और पासवर्ड बनाना है और सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पर सबमिट करना है और साइन इन कर देना है। जिसका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो चुका रहेगा वो यहाँ पर लॉगिन करेंगे अपना आईडी और पासवर्ड डाल के, ठीक है। लेकिन जो भी स्टूडेंट यहाँ पर पहली बार आप लोग काउंसलिंग कर रहे हैं तो आपको सिंपली न्यू रजिस्ट्रेशन करना है आप लोगों को, न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। आप लोग जैसे जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इसमें देखिए आप लोगों को पर्सनल डिटेल आपका यहाँ पर आ जाएगा, जो कि आप लोगों का रोल नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ठीक है, आप लोगों का शो होगा। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों का जो पासवर्ड है आपको बनाना रहेगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग पासवर्ड बना लीजिएगा। इसके बाद दोबारा आप लोग कंफर्म पासवर्ड यहाँ पर फिल करिएगा। इसके बाद ये कैप्चा कोड डालिएगा इसमें सिक्योरिटी पिन में और सबमिट एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा। आप लोगों के सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आप लोग जो मोबाइल नंबर, जो ईमेल आईडी दिए हैं उस पर आप लोगों का एक वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी आएगा और ओटीपी को आपको यहाँ पर इंटर करना है। इसके बाद सिक्योरिटी पिन को यहाँ पर इंटर करना है। इसका तो वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट आपको कर देना है। जैसे ही करते हैं आप लोगों के सामने आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा, ठीक है। और आप लोग सोच रहे हैं कि आप लोगों के पास आईडी नहीं है तो आप लोग जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों का यूज़र आईडी आ जाएगा आप लोगों का, और यूज़र आईडी आपको वही फिल करना है। इसका पासवर्ड आप लोग जो अभी बनाए हैं रजिस्ट्रेशन करते समय वो आपको पासवर्ड डालना है। इसका कैप्चा कोड या जो दिख रहा है इसमें आपको डालना है और साइन इन कर देना है, ठीक है। तो आप लोग फाइनली लॉगिन हो जाएंगे। जैसे ही लॉगिन होते हैं तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए आप लोगों का टोटल अवेलेबल चॉइस दिखाएगा और यहाँ पर जो टोटल अवेलेबल चॉइस है ये सभी स्टूडेंट में एक जैसा नहीं रहेगा। किसी में 25 अवेलेबल चॉइस रहेगा, किसी में 20 रहेगा, किसी में 15 रहेगा, किसी में 10 ही रहेगा, ठीक है। तो आप लोग रैंक के अनुसार यहाँ पर अवेलेबल चॉइस दिखा रहा है। और यहाँ पर देखिए आप लोग जैसे ही यहाँ पर आपका प्रोफाइल ओपन होता है तो यहाँ पर आपका समय दिख जाएगा। आपको 20 मिनट तक आपका जो प्रक्रिया है choice filling का वो कर लेना है, अन्यथा आप लोगों का दोबारा रीओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए choice filling का ऑप्शन दिया है, इस पर जैसे क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को कौन कौन से आईटीआई में यहाँ पर काउंसलिंग करवाना है, कौन कौन सा यहाँ पर आईटीआई और ट्रेड चॉइस करना है, तो इस पर फाइनली मैं आप लोगों को वीडियो बना दिया हूँ। आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। आप लोग अभी तक ट्रेड वाला लिस्ट डाउनलोड नहीं किए हैं तो वीडियो को देख करके डाउनलोड करके अपना यहाँ से देख लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए आप लोगों का दिखा रहा है आईटीआई का नाम और आपका यहाँ पर ट्रेड, कौन कौन आईटीआई में कितना ट्रेड चलता है। और जैसे ही आप लोग यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आईटीआई बेलसर दिया गया है, ठीक है, तो हमें यहाँ पर फीटर सेलेक्ट करना है, इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट करना है। तो आप लोग यहाँ पर जैसे ही ऐड करेंगे तो आप लोगों का इस वाले बॉक्स में जो चॉइस फील्ड है यहाँ पर आप लोग का इस वाले में देखिए ITI Sitamarhi, ITI Sitamarhi, electrician NCVT, electrician fitter, तो आप लोग का यहाँ पर देखिए ऐड होता जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर से आप लोग कर सकते हैं। अगर मान लीजिए एक आपका गलती से ट्रेड आ गया तो यहाँ से आप लोग ट्रेड को रिमूव भी कर सकते हैं। और इसके बाद जैसे ही आप लोगों का ट्रेड चॉइस हो जाता है, इसके बाद आप लोग यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि कैसे आपको ट्रेड चॉइस करना, तो इस पर भी फाइनली आपको वीडियो मिल जाएगा। आप लोग मेरे चैनल पर जाकर वो वीडियो को देख लें कैसे आपको ट्रेड यहाँ पर सीरियल वाइज आपको चॉइस करना है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों का जो मेन मेन ट्रेड है सबसे पहले आप लोग ऊपर रखिएगा और जो आपका लो रैंक तक आपका जो ट्रेड मिल सकता है वो आप लोग नीचे रखिएगा, ठीक है। तो आप लोगों का इस प्रकार एडमिशन हो जाएगा सरकारी आईटीआई में। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू यहाँ पर करिएगा। जैसे ही करते हैं आप लोगों के सामने यहाँ पर प्रिंट लॉक का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने यहाँ पर डाउनलोड लॉक्ड चॉइस लेटर, जैसे ही यहाँ पर आप लोग करते हैं प्रिंट लॉक चॉइस तो आप लोगों का जो चॉइस है वो लॉक हो जाएगा। और आप लोगों को चॉइस सभी स्टूडेंट को लॉक करना है, अगर लॉक नहीं करते हैं तो आप लोगों का लास्ट डेट तक खुद ही आप लोगों का जो चॉइस है वो लॉक हो जाएगा ऑटोमेटिक। अगर आप लोग सोच रहे हैं कि आपका चॉइस लॉक हो गया है और मेरा ट्रेड यहाँ पर गड़बड़ हो चुका है, मैं फिर से अपना ट्रेड रिचॉइस करना चाहता हूँ, तो आप लोग यहाँ पर देखिए चॉइस अनलॉकिंग वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी जैसे ही सबमिट करते हैं आप लोगों का जो ट्रेड है वो रीचॉइस हो जाएगा। फिर से आप लोग दोबारा यहाँ से जैसे सेलेक्ट किए थे, ऐड किए थे अपना ट्रेड, वैसे दोबारा आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो यह बात रहा जिनको रीचॉइस करना है तो यहाँ पर सिंपली आप लोग डाउनलोड लॉक्ड चॉइस लेटर पर क्लिक करिए, आप लोगों का डाउनलोड होकर आ जाएगा कुछ इस प्रकार का, जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं इंटरफेस। और यह आप लोग स्लिप है आप लोगों का, जो कि चॉइस, ट्रेड चॉइस और कॉलेज चॉइस का, तो आप लोग इसका प्रिंट आउट करवा लीजिएगा, या फिर आप लोग मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं तो इसका पीडीएफ आप लोग सेव कर लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में। इसके बाद साइबर कैफ़े से प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा, जो कि आपका दस रुपये लगता है इसको निकलवाने में, ठीक है। तो फाइनली आप लोग ऐसे निकलवा सकते हैं। और जब भी आप लोगों का अलॉटमेंट लेटर आएगा तब आप लोगों को ये डॉक्यूमेंट्स साथ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाते समय आपको देना होगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट्स है, कोई भी आप लोगों को कन्फ्यूजन है, तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स मुझसे पूछिए। और साथ में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक में दिया गया है, तो आप लोग अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जल्दी आप लोग ज्वाइन हो जाइए। साथ में जैसे ही कोई अपडेट्स आती है तो आप लोगों को बताई जाएगी। धन्यवाद।